इस वीडियो में बात करेंगे बहुती फेमस घड़ना जलिया वाला बाग हत्या कांट और इससे सम्मंदित रॉलेट एक्ट तो क्या था यह घड़ना थी क्या ऐसे कहानी थी क्या बैक्ग्राउंड दी और इसमें सम्मंदित जो हंटर कमीशा ने उसके बारे में भी बात करें था कि अगर कहीं बी बिटिस अथकारी को आप इंडियेंस हैं खोड़ी बी संदित लगते हैं तो आप आपकोके कभी बी आरेश्ट कर सकते हैं compensation होगी आपको तो ships में तो बैसाखी महुत्साओं के समय पर प्रोटेस्ट कर रहे थे इस एक्ट के अंगेंस्ट ठीक है धर्णा दे रहे थे सांगती पूर्वा धर्णा था नौन वाइलेंट प्रोटेस्ट था ठीक है रॉलेट एक्ट में पंजाब छेतर की जो प्रमुख दो क्रांतिकारी नेता थे सत सत्पाल ठीक है डाक्टर सत्पाल और सैपोदीन किछलू इनको अरेश्ट कर लिया गया था तो इसी ब्रोध में कुछ प्रतसंकारी नौन वाइलेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे ठीक है इसी बीच इसी बीच जनरल ओडायर पहुंच जाते हैं और धुआधार वहां पर गोल लेमेटी हुई थी बहुत लोग मारे गए थे ठीक है अब देखते हैं कि दोलेट है क्या तो एक प्रकार का यह अनर्कियल और रेवलुशनरी क्राइम सेक्ट है ठीक है जो की 1919 में पास किया गया था इंपीरियल लेजलेटिव काउंसल दौरा मार्च 1919 में बोला यह गया था कि British officers को अगर आपकी नजर में कोई भी Indian suspected लगे तो उसे terrorist कर दो और उसे arrest कर लो बिना किसी warrant के बहुत टफ रूल था और साथ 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 सर्च का permission मिली थी इनको बिना किसी warrant के आप सर्च भी कर सकते हो और जो freedom of press थी उस समय जो मतलब अख़बार के माध्यम से लोग आपस में communicate कर पा रहे थे अपने बिचार प्रेमर से शेर कर पा रहे थे बचार बगरे तो अब उस पे भी इन्होंने restriction लगा दिया था पृतिबंद लगा दिया था तो यह जो recommendation थी यह जो act था अब किसके नाम से या किसने recommend किया था जरा इस इंपोर्टेंट पॉइंट बन जाता है तो सर सिड्नी रॉलेट यह उस समय जज थे ठीक है तो सर सिड्नी रॉलेट ने इनकी कमेटी की recommendation पे यह act पास हुआ था इसलिए कहला है था रॉलेट एक्ट तो इनका पूरा नाम याद रखना सर सिड्न अब इसके बिरोध में 6 अपरेल को पूरे देश इस्तर पे हरताल होती है और इस हरताल का आरंब किया था महत्माकांदी जी ने भूंक हरताल के तौर पे ठीक है तो नेशन वाइड हरताल शुरू होती है रॉलेट सत्यागरह की नाम से ठीक है तो यह डेट इंपोर्टेंट था वो था टूस रिप्रेस तक ग्रोविंग नैसनलिज्म या नैसनल मूव्मेंट जो उस समय राष्टबाद की अधारड़ा एक्दम से पनप रहे थी राष्टबाद जो भारती राष्टी अंदरान एकदम से उबाल पे था तो उसको दवाने के लिए प्रकास से प्रिया को कि इस छेत्र में थोड़ा सा उग्र सभाव के लोग हैं और उपद्र भी भी हैं यतने भी मुश्ट्री क्रामतिक आई रहे हैं मुश्ट्री वो पंजाब अंजाब साइट से रॉंग करते थे तो पंजाब को अलार्मिंग सिच्वेशन पे रखा गया था और साथी साथ बीर म में एक मारसल लौ पास किया गया था और इस लοओ में बात की धी कि किसी पर स्थान पे चार लोग और नहीं होंगे असेंब्ली नहीं होगी ठीक है तो कहीं भी वेगद चार लोग से दिखते आए चार लोग खड़े मिल आए तो आप उन्हें तुरंथ अरेस्ट कर सकते हो ऐसी पावर दी गई थी ब्रिटिस ऑफीशर्स को तेरा प्रेड उन्निस सो इन्निस को बैसाखी के दिन लोग बाग जलिया वाला बाग में आहिंसात्मक रूप से प्रोटेस्ट कर रहे थे तो इस बीच जनरल ओडायर ठीक है जनरल ओडायर वहां का जो अधकारी था एक पुलिस अभी सर उसने फायरिंग की थी और आके जो ब सब्सक्राइब के अनुसार बाकि ऑन्दा ग्राउंड तो किसी को कोई पता ही था कितने लोग मारे गए और पंद्रा सो लोग लगबग घायल थे कि government ने इस से घठना की inquiry के लिए हंट कमीशन बनाया हंटर कमीशन है तो ऊपने अछिक के विए साहilot कि किया तो उसके बाद 1920 में तो इसे दोबारा आर्मी में ले लिया गया था और यहां पर जान देना कि जनरल ओडायर यहां पर प्रोलिस ऑफिसर है और माइकल ओडायर लेट्रियंट गवर्नर थे पंजाब के ठीक है जो को जो की आदेश देते हैं जनरल डायर को ठीक है तो 2019 से 1940 तक 21 साल के अंतरारगबाद माइकल ओडायर को इंग्लेंड में सूट कर देता है सूटर कर देता है तो यह उदम सिंग यहां पर उन्नेश चालिस में बदल लेते हैं अब इसे बीच हुआ क्या था कि कुछ जो भारती नेता थे ठीक है उन्होंने अपनी उपाधियां यह चोड़ी जो अंग्रेज़ों ने को दी थी जैसे टैगोर ने नाइट हुड की उपाई छोड़ी और गांधी ने कैसा रहे हिंद यहां पर इंपॉर्टेंट है कि जलिया वाला है कंड के समय कांधी ने कौन सी उपाधी छोड़ी थी तो वह को ने कैसा रहे हिंद इन्ह इनका कुछ रोल रहा है उसमें इनको यह कैसा रहे हिंद की उपाई दी और यह इन दो लोगों ने अपनी यहां पर त्याग दीती इसके बाद बात करेंगे नौन को मुमेंट कवारे में तो इतना नोट्स आप बनाते जाएं ऐसी करम से और अगर आप यह वीडियो पढ़ इसकाद इसाद इसाएंच वान, Signing off, thank you for watching.